ओम सिरी गनेश आयनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश रासी वालू अब भगवान शनिदेव ने लिख दिया है आपका नशीब अब आपको भगवान शनिदेव के असिरवास से एक सितंबर से तीस सितंबर यानि की शितंबर दोहजार बैस के महीने में चार बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं या दोस्तो भगवान शनिदेव के असे रवास से आपके लिए 1 सितंबर से 30 सितंबर यानि के शितंबर 24 के महीने के समय अक्यंत महत पपून और बहुती भाग्या शालिशा में रहने वाला हैं जा दोस्तो इस महीने में गिरहों में हो रहे बड़े बड़े परिवर्तन आपके लिए बेहद ही लाबदायक साबित होने वाले हैं जिससे आपको मिलने वाली हैं चार बड़ी खुशकबरी जा दोस्तो आज के से वीडियो में आपके 1 सितंबर से 30 सितंबर याने सितंबर 2022 के महीने का संपॉन महाराशिफल बताने वाले हैं कि इस महीने आपको किन-किन चीजों से फायदा होगा, किन-किन चीजों से आपको सावधान रहना होगा, सात-साथ आपको लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून और शटीक जानकारी हम इसे वीडियो में देने वाले हैं और साथ शाथ वीडियो कंत में हम आपको कुछ उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने इन दिनों को और भी अच् लिखें जिससे भगवान शनीदेव का सिर्वाद आपको सित्य प्राप्त हो सके साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे समय समय पर इसी प्रकार की महत्पपून गयान बर्दक वीडियो अप लोगों तक पहुंच सके चलिए द कड़ी महनत वे परिश्रम से सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की हैं बड़े बुजुर्गों का इशने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेग समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजी की दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों साथे साथ यह समय महमा के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतीत होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परन्तु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड़ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्य संबंदी योजन के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तो साथ शाथ यह समय किसी संवेलन या फिर समारों में जाने का आपको आवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान सम्बंदी कार्य जैसे विभा नौकरी आदी कार्यों की योजनाए भी इस स समय रह सकती हैं दोस्तों साथी साथ यह समय उर्जा जोस और उमंग से आप पणिपूर रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रिकार के खर्चों का भी यह समय है परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मन औरंजन में भी समय व्यतीत होगा दोस्तों साथी साथ यह समय परिवार के साथ हर सो लास के साथ व्यतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा कार्य कुसलता के दम पर आप वह उपलब्दी हांसिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन ना की थी द जैसे आपको भारे नुक्सान का सामना भी करना पड़ सकता है सभी गति विदियों में ध्यान केंदरित रखना आपके लिए अति आवशक है आर्थिक कश्मकस भी रह सकती है कहीं भी धन, संबंदी, निवेस, सोच समझ कर ही आपको करना है क्योंकि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा विद्यारतियों को अपने प्रतियोगी परिक्षा संबंदी पड़ाही में अधिक ध्यान देने की आवशकता है दोस्तों साथि साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रिक्तता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी अपनी भावनाओं पर तिरोध वे नियंतर रखें क्योंकि इसके प्रवाब से कुछ संबंदी भी खराब हो सकते हैं परंतु जल्द ही परिस्टितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अति आवशक हैं कोट केस संबंदीत मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिस्तेदारों के साथ वेहवार करते समय आप सावधानी बढ़ते हैं आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुसे वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यदिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने निर्ने ही सरवोच रखें घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भवनाओं को शमजना अति आवश्चक है पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजोंक भी संबभ है प्रसंग बदनामी वे अपयस का कारण बन सकते हैं इसलिए थोड़ा सावधान रहें साति साथ काम काज में चल रही सितिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का उन सहयोग आपको प्राप्त होगा दोस्तों साति सात यह समय परिवारिक शुक शांती वनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियो में आप सहयोग दे पाएंगे घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीत परिस्तितू के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है प्रेम जीवन के दृष्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती मिला जुला साबित होने वाला है दोस्तो बात अगर आपके विवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी, शिक्षा और कारोबार में जादा महनत और परिश्रम की आवश्चकता है कार्रे विस्तार संबंदी किसी भी योजना को कार्रे रूप में पर्णित करने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्स आप आवश्चा करें नौकरी पेशा व्यक्ती भी किसी भी ऐ प्रिचित व्यक्ती के साथ वहवार करते समय साबधा निवरतें कामकाज को आप पूरी गंभीरता वे संजिद्गी से लेंगे इस समय यह ध्यान रखना आवश्चक है कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें पार्टनर्शिप संबंदी वेपारिक गतिविद्यों पर नजर रखें किसी प्रिकार का धुका हो सकता है दोस्तों साथी साथ यह समय कर छित्र में कौन्टिटी के चक्कर में क्वालिटी के साथ किसी प्रिकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा ओर्डर आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नोकरी पेशा लोगों के लिए नोकरी में बौस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे पदोन्निती की भी संभव ना है नोकरी में मनुवांच्छित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है जिस से आपको खुसी का बहुत अनुभव होगा शाती सात मशीनरी नई तकनी की आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आगया है शरकारी शेवारत व्यक्ती किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तो शाती सात यह समय व्यपार में नई पार्टियों तथा नई लोगों से व्यवशाइक संबंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में से कर्मी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें दोस्तो बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतर करहना आवश्यक है अपनी दिन्चरिया एक दम सुव्यवस्तित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्त संबंदी परिसानियां रह सकती हैं स्वास्त संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें दोस्तो सात यसात यह समय स्वास्त में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे परन्तु थोड़ी सी सावधनी आपको स्वास्त रखेगी यूँ तो स्वास्त ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत रहने की आपको अति आवश्यक्ता है दोस्तो साथी साथ आपको अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए नियमित योग और प्रणयाम का शहरा लेना होगा इससे आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं इन दिनों आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आप प्रतेक शनिवार को काले कुत्ते को या फिर काली गाय को तेल से चुपड़ी रोटी जरूर खिलाएं और हो सकें तो उस पर आप थोड़ी से काली उलद की डाल रख लें गाय को खिलाएं तो काली उलद की डाल रखकर खिलाएं आपको विशे सुफलों के प्रा होता है और आओ इसनान आदीश निर्वत्त होने के बाद अपनी लंबाई के बराबर काला धागा नापकर बहते हो जल में प्राहित कर दें और अपनी जो एक्छाएं मांगते हो इसको प्राहित कर दें ऐसा करने से जीवन के सो भी दुखदर्द आपके समाप्त होंगे और आ दान जरूर करें कुछ ना कुछ दान करें अन अन दान करें हो सके तो आप कुछ दान दक्षणा कर सकते हैं पैसों का दान करें मला स्रद्धा समर्थ के नुसार कुछ ना कुछ जरूर दान करें हो सके तो आप शरसों के तेल का ही दान कर दें आपको विशेश लाब होगा ग्रूप से फायदी होंगी जैदोस्तों ये तीवी कुछ छुपाए जिने आप शनिवार के दिन करते हैं तो आपको विशेश लाभ मिलेगा जैश शनिदेव